तो दोस्तो मारे अकाउंटिंग का फाइनेंस लियर 2020-21 अब 31 मार्थ 2021 को कुलोज हो चुक है और अब हम इंटर करने वाले हैं नए फाइनेंस लियर यानिकी 2021 के सेशन में तो दोस्तो अगर आप last year से यानिकी फाइननस लियर 2021 से अपनी बुक्सुप अकाउंट्स को टेली सॉप्टवेर में या फिर बिजि काउंटिंग सॉप्टवेर में में निकेन करते आ रहे हो तो आप उस अकाउंटिंग सॉप्टवेर में जो मारा पुराना फाइननस लियर ह उसे आप software में किस तरीके से close करोगे और नए financial year यान की 2021 के session में किस तरीके से enter होते हैं तो दोस्तों ये सारा discuss आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं भी हमें 2021 के लिए नई company create करने चाहिए या फिर जो हमारा फुराना data चल रहा है उसे यागे carry forward करना चाहिए तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो एक नए accountant के लिए बहुती ज़्यादा important है इसलिए आप इस वीडियो को end तक complete जरूर देखना वीडियो अच्छी लगे तो like करने के साथ साथ share भी जरूर कर देना क्योंकि वीडियो काफी important है एक नए accountant के लिए और अगर आपने मारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ओन कर लेना क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके के practical और knowledgeable वीडियो जो continue upload करते रहते हैं तो नमस्कार दोस्तो मैं हूं मौन सुथार और समार्ट काउंटिंग आरसनार की यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तो शुरू करते हैं आज का ही वीडियो तो दोस्तो accounting software में financial layer को close किस तरीके से किया जाता है और नए session में किस तरीके से इंटर किया जाता है यह आज हम दो accounting software के साथ practically सीखने वाले हैं एक तो दोस्तो हम बात करेंगे टेली प्रैम software की और दूसरी हम करेंगे वीजी accounting software में financial layer को किस प्रकार change किया जाता है तो दोस्तो सबसे पहले हम बात करेंगे टेली प्रैम software में दोस्तो जो हमने company याँ पे create क करके रखी है और उसमें हमने financial layer यान की एक अप्रेल 2020 से लेके 31 March 2021 तक का record हमने इस company में maintain किया हुए है तो हम देख लेते हैं सब सारे record को इसके लिए हम जाएंगे display more reports पर और उसके बाद देबुक पे और सारी transaction देखने के लिए हम app to press करेंगे और यहां से जो date आपको देख 2021 तक का यान की financial year 2021 का जो भी record आपने maintain किया सारा record आपके सामने open हो जाएगा तो दोस्तों अगर आपकी books of accounts में भी काफी ज़्यादा आप laser create आप करते हो यान की सेंटरी डेप्टर की list भी आपकी काफी ज़्यादा लंबी रहती है सेंटरी क्रेडिटर की list भी आप रहते हैं तो आपको financial year 2021 के लिए नई company create करने के बज़े आपको financial year 2021 का जो record है उसे यागे carry forward कर लेना चाहिए इससे होगा क्या आपने जो भी laser आप create कर रखे है already आपने तो वो आपको दुबारा बनाने की जुरूरत नहीं है जो stock आपने पहले create कर रखे है वो stock आप 2021 में भ तो create करने की जुरूरत नहीं है और दूसरी बात जितने भी उनके closing balance रहेंगे वो automatic की आगे carry forward हो जाके 2020-21 के लिए सभी का opening balance है जो automatic ही त्यार हो जाएगा तो क्योंकि अगर आप नई company create करो के तो आपको नए series सारी मैने ता जो दुबारा करने पड़ती है दोस्तों अगर आपने finance layer 20-21 के दोरान stock item के नाम आपने गलत मना दिये उनके group के selection आपने गलत कर दिये या sendi debtor या creditor के laser है वो आपने गलत create कर दिये अगर आप नए series से नए काम को सुदार के करना चाते हो तब आप finance layer 2021 के लिए एक नई company create के जिए और उसमें जो गलतियां आपने finance layer 20-21 मे करें थी उससे आप दुबारा repeat नहीं करें तो आपको benefit है नई company create करने का अगर आपका जो पुराना data finance layer 2021 में आपने सही तरीके से laser बनाए है अंडर में सही उनका group की selection सही किया है stock item का नाम उनकी unit है उनका group है उनका stock की category है वो सही तरीके से आपने maintain करके रखी हुए तो आप आपको नई company create करने के वज़ाए आपको पुराने वाल data को ही आगे carry forward कर लेना जाई है तो दोस्तों हम एक बार finance layer 2021 का जो record हमने maintain किया है उसका हम balance sheet में जाके इसका record एक बार चेक कर लेते हैं हम balance sheet पे जाएंगे alt F1 के साथ detail open करेंगे तो दोस्तों आप देख रहे हो यहाँ पे sendi debtor है, creditor है, fixed assets है, capital account है, सब की detail आपको show रही है तो अगर यह financial year 2021 के लिए company create करेंगे तो सारी मेनत दूबारा करनी पड़ेगी तो इसलिए हम इसी के record को ही आगे financial year 2021 के लिए carry forward इसको कर लेते हैं तो tellie software के अंदर financial year को रोज करना और next financial year में enter होने के लिए सबसे पहले आपको gateway टेली पर आना है, और दोस्तो एक बात आप से और भी करनी है, नए session में enter होने से पहले एक बार आप अपने पुराना चो रिकोर्डा financial year भी सिक्किस का उसका backup आप जरूर लेके रखेगा, तो दोस्तो बेक अप लेने के लिए अगर आप tellie prime software यूज कर रहे हो, तो आपको जाना पड़ेगा, data की option पर, और data पर option जाने के बाद आपको option मिलेगा यहाँ पर backup का, तो backup पर interface करेंगे, और उसके बाद में आपको जहाँ जिस location पर आपको backup लेना है, उसका path यहाँ पर आपको देना पड़ेगा, तो दोस्तो कोसिस करें, भी आप C drive को ignore करें, उस में आप backup लेजिए, तो मैं यहाँ पर D drive के इसका backup ले लेता हूँ, और D drive के आने के बाद में, यहाँ पर एक folder करेंड लेता हूँ, फाइनेंस लियर 2020 की इसका, और उसके बाद में सारी company का में backup ले लेता हूँ, तो backup मेरा complete हो गया, अब नए session में इंटर होने के लिए, गे F2 हमें प्रेस करना है, और उसके बाद में, जो आपको यहाँ पर date show हो रही है, 1 April 2020, 2, 31, 3, 2021, तो अब 14 2020, जो आपको show हो रहे है, यहाँ पर हम करेंगे 21, और 2 में हम करेंगे 2022, यादि कि हम जो financial level हमारा 2021 का है, 14 2021 से लेके 31 मार्थ 2022 तक का, हम इंटर प्रेस करेंगे, तो यह जो हमारा फिच्छवार जितना भी data तो सारा का सारा आगे carry forward हो चुका है, तो इसको देखने के लिए अब यहाँ से भी आपको पता चल जाएगा, current period है, जो आपका 1 April 2021 लेके 31 मार्थ 2022 के नए session में आप इंटर हो चुके हो, तो उसके लिए हम वापिस balance sheet पर हम जाएंगे, और LTF1 के साथ detail open करेंगे, तो जो last year का जो balance था, वो सारा automatic आगे carry forward हो गया है, हम किसी भी एक laser का open करते हैं, और उसके बाद जैसे के हम यहाँ पे current traders का laser open करते हैं, तो आप देखे हो जो last year का closing balance था, वो इस साल का जो opening balance automatic ही आगे है, तो अगर आप नई company create करते हो, तो सभी क opening balance आपको manually रूप से posting करनी पड़ेगी, तो इसलिए सारा data जो automatic carry forward हो चुका है, आप capital count का balance देख सकते हो, इसका भी opening balance आगे है, इसी तरीके से आप stock summary अगर आप जा के देखोगे, तो जो last year का closing balance था, वो भी आपका opening आ चुका है, हम इसको एकर F बारा प्रेस करेंगे, और बाद में show opening balance, goods inward और outward अकरम देखेंगे, तो आप देख रहे हो, सभी का opening balance आपको show हो रहा है, नहीं तो हमने इस बार कोई process करेंगे, और नहीं कोई sale करेंगे, तो आपका जो last year का closing balance, इस year का opening balance आ गया, और अभी तक हमें AGTZ closing balance ही show कर रहा है, क्योंकि हमने financial year 21-22 के दोरन अ transaction हमें करनी है, हमारे books को अभी तक हमने पूरी तरीके से close किया नहीं है, तो वापिस से हम वही पिरकेर हम करेंगे, alt, f2 हम प्रेस करेंगे, और अब जहां पर आपको वापिस 21-22 हो रहा है, तो हम 1 April 21 कोटा के वापिस 20 करेंगे, और उसके बाद में 22 कोटा के 31 दिन 21 करेंग जो carry forward हो जाएगी, और हम बात करते है, busy counting software में, हम financial year change किस तरीके से करते हैं, तो इसके लिए हमें, जो हमें एक menu bar में देख रहा है, administration, इस पर हम click करेंगे, और इस पर click करने के बाद आपको एक option यहाँ पर अच्छी होएगा, change financial year का, हम change financial year पर आके enterprise करेंगे, तो उसके बा लेकि अभी जो current period हमारे पास चल रहा है, financial year वो already 2021 का ही open है, तो 2021 अगर close होएगा, तो वो 2021 के session में, automatic ही enter हो जाएगा, और हम यहाँ पर enterprise करेंगे, और enterprise करने के बाद, you are going यहाँ पर एक में message मिलेगा, you are going to create a new financial year starting from 1 April 2021, तो हम बिल्कुल इसे yes करेंगे, okay करेंगे, और okay करने करने के बाद, आपको यहाँ पर start पर click करना होगा, क्योंकि start पर आप जैसे click करेंगे, तो जो last year का जितना भी आपका closing blanks है, और सारा का सारा आगे carry forward हो जाएगा, और इसे हम करेंगे start पर click, तो आप देख रहेंगे, यहाँ पर starting आज इसकी जो process है, वो start हो चुके, next year के ल आपके पास आजाएगा, भी finance layer changed successfully, और इसे हम okay press करेंगे, तो जैसे हम okay press करेंगे, तो आप देख रहेंगे, यहाँ पर इसका जो finance layer हो भी, automatic change हो जाएगा, finance layer 2021, यान कि हम 21-22 के session में आए, हमारे जो dashboard है, हम जो भी transaction करेंगे, वो 21-22 के अंदर count होगी, अगर हम वापिस change करन पड़े, यान कि वापिस हमें finance layer, 20-21 के session में वापिस जाना है, तो वापिस हम इसी option पर जाएगे, change finance layer पर, enter press करेंगे, तो आपको यहाँ पर एक option देखने को मिलेगा, या finance layer वापिस 2020 में जाना चाते हो, या फिर 1-22 को आप नया create करना चाते हो, तो हमें back में जाना है, तो switch to finance layer basically, इसको yes करेंगे, तो जैसी yes करेंगे, finance layer successfully हो गया है, और इसको okay करेंगे, तो यहाँ पर finance layer basically है, जो automatic आपके सामने आ जाएगा, तो दोस्तो इस तरीके से हम telly software में और basic accounting software में finance layer को change भी कर सकते हैं, और वापिस उसको switch भी कर सकते हैं, तो दोस्तो अगर आज की वीड को subscribe नहीं किया है, तो प्लेज अभी कर लेना, क्योंकि हम इस तरीके के वीडियो आगे आपके लिए और भी लाते रहेंगे, तो दोस्तो मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में के ने टोपी के साथ,